kanjhawala case में अंजलि की डिटेल पोस्टमार्टम रिपोर्ट अब सामने आ गई है। अंजलि को 13 किलोमीटर तक घसीटा गया, जिसकी वजह से अंजलि की मौत हो गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी पांचों आरोपियों की हैवानियत की गवाही दे रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में रेप से इनकार है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में रेप की पुष्टि नहीं है, लेकिन अंजलि के सिर, रीढ़ की हड्डी डैमेज हो गई। अंजलि के दोनों घुटने बुरी तरह डैमेज हो गए। कार से घसीटे जाने की वजह से अंजलि की बॉडी बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई थी। शरीर नीचे से पूरी तरह से घिस चुका था, घुटने पूरी तरह से घिस चुके थे और सिर और रीढ़ की हड्डी में गंभीर चोट पाए गए हैं। सिर और रीढ़ की हड्डी डैमेज हो गई थी, टूट गई थी, बुरी तरीके से डैमेज हो गई थी। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सामने आ रहा है। लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट में रेप से इनकार किया गया है और ये कहा गया है कि रेप की आ, किसी तरह की कोई गुंजाइश नहीं है, लेकिन जो नुकसान शरीर को हुआ है वो हैवानियत की एक एक कहानी बयां कर रहा है। अंजलि के दोनों घुटने बुरी तरह से डैमेज हो गए और जो रीढ़ की हड्डी थी वो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। इसके अलावा सिर में गंभीर चोट पाए गए हैं और बहुत बुरी तरीके से सिर की हड्डी में चोट पहुंची है। अभय हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनके पास चलेंगे और डिटेल जानकारी के लिए। अभय, क्या कहा गया है पोस्टमार्टम रिपोर्ट में, क्या जानकारी निकलकर सामने आ रही है?
ये अपने घर में जो दो एक्स्ट्रा बेडरूम है उसमें होम स्टे बिजनेस करके महीने का साठ हजार कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
देखिए बिल्कुल विवेक, सबसे पहले तो मैं आपको तस्वीरें दिखा दूं कि इसी मॉर्चरी में पोस्टमार्टम किया गया और यहीं पर डॉक्टर से रिपोर्ट जो है वो फैमिली को बताई और पुलिस को भी बताई कि कॉज ऑफ डेथ क्या है। मौलाना आजाद मॉर्चरी है जो कि दिल्ली गेट पर पड़ता है। फिलहाल बॉडी को यहां से लेकर चले गए हैं। जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है वो पूरी तरीके से हैवानियत बयां कर रही है और इसमें जो डिटेल्स आई हैं उसमें ये आया है कि अंजलि के सिर, रीढ़, बाएं फीमर और जो निचले अंग हैं वहां पर न केवल चोट लगी बल्कि जब एक हैवी ऑब्जेक्ट से जब चोट लगी तो चोट लगने के साथ एक शॉक भी लगा, माइंड में एक शॉक भी लगा, इस वजह से ब्रेन ने काम करना बंद कर दिया। साथ ही रीढ़ की हड्डी पूरी तरीके से टूट गई क्योंकि पूरा तेरह किलोमीटर का पूरा स्ट्रेस था जहां पर रगड़ती हुई बॉडी गई। और साथ ही ये भी बताया गया है कि एक शॉक लगा, उसके साथ ही उनकी जो सांसें थी वो चलनी बंद हो गई। इसके अलावा ब्लंट फोर्स से जो प्रभाव से उन्हें चोटें आई थी और जो रगड़ थी इस पूरे accident की वजह से, जो सड़क पर वो रगड़ती गई, इस वजह से काफी ज्यादा ब्लीडिंग हुई थी। उनके दोनों घुटने पूरी तरीके से खत्म हो गए थे उनका, क्योंकि ये तस्वीर भी निकलकर सामने आई थी कि उनके पैर का हिस्सा जो है वो कटा हुआ था, यानी कि शरीर का पिछला हिस्सा जो होता है कमर से लेकर नीचे तक पैरों तक का, वो पूरी तरीके से घिस गया था। इतनी हैवानी से करीब तेरह किलोमीटर का सफर ये तय हुआ था। तो रिपोर्ट आ गई है। रिपोर्ट में एक बात और क्लियर हुई है, क्योंकि जिस अवस्था में बॉडी मिली थी तमाम तरह की बातें हो रही थी, किसी भी तरीके का कोई सेक्सुअल असॉल्ट के साइन जो है वो नहीं मिले हैं, ना ही प्राइवेट पार्ट में किसी तरह के कोई चोट की जानकारी, ऐसी कोई, ऐसा कोई साइन मिला है डॉक्टर्स को, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। कॉज ऑफ डेथ है accident और ड्रैगिंग, जिस तरीके से उन्हें घसीटा गया और हैवी ऑब्जेक्ट से लगने के बाद उन्हें शॉक लगा, उनके ब्रेन ने काम करना बंद कर दिया, रीढ़ की हड्डी टूट गई, ये तमाम चीजें इस पूरी की पूरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लिखी हुई है। ये एक शुरुआती रिपोर्ट है, लेकिन शुरुआती रिपोर्ट ही पूरी तरीके से जिस दर्दनाक तरीके से ये हादसा हुआ है, पूरी हैवानियत इस रिपोर्ट के अंदर है कि शरीर का एक-एक हिस्सा बुरी तरीके से डैमेज हो गया था। और जो कंप्लीट रिपोर्ट होगी, हालांकि उसमें बहुत ज्यादा कुछ एक्स्ट्रा नहीं होता है, वो रिपोर्ट भी जल्द ही पुलिस को सौंप दी जाएगी।
जी।
तो इस रिपोर्ट से एक बात जरूर साफ हो गई है कि किसी तरीके का सेक्सुअल असॉल्ट नहीं हुआ है, लेकिन आ, किस तरीके से डैमेज हुई है बॉडी, उसकी एक-एक डिटेल इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में है।
जी अब ये भी जानकारी सामने आई कि जिन डॉक्टरों ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट तैयार की, जिन डॉक्टरों ने पोस्टमार्टम किया, वो भी इन जख्मों को देखकर, बॉडी को देखकर बुरी तरीके से हिल गए।
देखिए बिल्कुल, और ना केवल डॉक्टर्स बल्कि पुलिस भी, क्योंकि शुरुआत में जब हमने वो तस्वीर देखी थी, हमने तो तस्वीर देखी थी जब जहां बॉडी पड़ी हुई थी और जो बॉडी का पीछे का हिस्सा था उसकी जो फोटो थी वो भी जब डॉक्टर्स ने देखी और जब बॉडी को देखा तो पोस्टमार्टम करने में और बॉडी परिवार को हैंडओवर करने में इसी वजह से समय लगा कि बॉडी का जो पिछला हिस्सा था वो बिल्कुल खत्म था, कंप्लीटली डैमेज हो गया था, उसमें कुछ भी बचा नहीं था। इसीलिए प्रॉपर फाइंडिंग्स करना, ये पता करना कि कोई ऐसा असॉल्ट तो नहीं हुआ है, कहां कहां पर चोट है, वो पता करने में ही बहुत ज्यादा समय लगा क्योंकि पूरी बॉडी घिस गई थी और काफी शॉकिंग था क्योंकि नॉर्मली कोई भी पोस्टमार्टम के लिए बॉडी आती है तो accident होता है या कोई संदिग्ध मौत होती है तो उसमें डॉक्टर्स को आसानी रहती है, लेकिन ऐसे केसेस जो accident के ऐसे केसेस हो, करीब 13 से 14 किलोमीटर सड़क से घसीटती हुई बॉडी जा रही है, उसमें बहुत ज्यादा डॉक्टर्स को भी शौक था और यही वजह है कि पोस्टमार्टम करने में भी समय लगा और पोस्टमार्टम करने के बाद जो फाइंडिंग्स तैयार की गई, जो 3 डॉक्टर्स के पैनल ने एक रिपोर्ट तैयार की, उसमें भी समय लगा।
बिल्कुल। अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट की बात करें तो एक बार फिर से आप बताएं दर्शकों को कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कौन-कौन सी बातों का जिक्र है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो रेप की बात कही जा रही थी उससे भी इनकार किया गया है, जो अभी तक डिटेल पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई है।
देखिए बिल्कुल विवेक, पोस्टमार्टम रिपोर्ट के जो वर्ड्स हैं वो मैं पढ़ता हूं। इसमें साफ तौर पे यह भी लिखा गया है कि जो इंजरी हुई है, जो हेड में इंजरी हुई है, उससे इंजरी होने की वजह से जो एक शॉक भी लगता है, जब आपको किसी हैवी ऑब्जेक्ट से चोट लगती है तो आपके दिमाग में एक शॉक भी आता है और उस शॉक की वजह से आपका ब्रेन काम करना बंद कर देता है, आपका जो ब्लड ब्रेन में जाता है वो जाना बंद हो जाता है। इसमें साफ तौर पर यह लिखा हुआ है कि जो अंजलि थी मृतक लड़की, उसके सिर में बहुत ज्यादा चोट थी, उसकी रीढ़ की हड्डियां पूरी तरीके से डैमेज थी और एक इसमें वर्ड होता है डॉक्टर्स की भाषा में बाएं फीमर, और जो दोनों निचले अंगों में मौत होने से पहले जो ये चोट लगी उसके परिणाम स्वरूप सदमे की वजह से जो ब्लड सर्कुलेशन होता है बॉडी में वो पूरी तरीके से रुक गया और इस वजह से मौत हुई है। मौत का कारण इसमें लिखा गया है दो शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, accident जो उन्हें चोट लगी दुर्घटना के वक्त और ड्रैगिंग जो वो गाड़ी के निचले हिस्से में फंस के करीब तेरह किलोमीटर तक बॉडी घसीटती रही, इस वजह से मौत हुई है। दिमाग में शॉक लगा जिस वजह से ब्रेन ने काम करना बंद किया, रक्तचाप होना बंद हो गया यानी कि ब्लड सर्कुलेशन। और एक बात और इंपॉर्टेंट हाईलाइट करके लिखी हुई है कि there is no sign of sexual assault, किसी तरीके का सेक्सुअल असॉल्ट के आ, साइन नहीं मिले हैं, इस तरीके की कोई घटना नहीं हुई है आ, अंजलि के साथ, लेकिन बॉडी पूरी तरीके से डैमेज हो गई थी, ये इस रिपोर्ट में लिखा हुआ है।
जी
ये रिपोर्ट डॉक्टर्स ने पुलिस की मौजूदगी में परिवार के लोगों को बता भी दी है और उसकी हार्ड कॉपी करीब 11 पन्ने की रिपोर्ट बताई जा रही है, जिसकी हार्ड कॉपी परिवार को सौंप दी जाएगी।
जी
परिवार भी इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट से संतुष्ट है विवेक, लेकिन जो हैवानियत है या जिस तरीके की चोटें आई हैं उससे परिवार ये मांग जरूर कर रहा है कि एफआईआर में आईपीसी की धारा 302 यानी कि हत्या जोड़ दी जाए ताकि आरोपियों के खिलाफ सख्त सजा हो। हालांकि वो कानूनी मुमकिन नहीं है, पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है और जांच के बाद ही बयानों के आधार पर आगे की जांच की जाएगी।
बिल्कुल अभय, और यानी कि पुलिस की जो थ्योरी थी, फर्स्ट थ्योरी जिस पर हम लोगों ने एक तारीख के दिन में हमने बातचीत भी की थी कि पुलिस कह रही थी ड्रैगिंग होने की वजह से मौत हुई है और accident का मामला है, पुलिस की वो थ्योरी इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर बिल्कुल फिट बैठती नजर आती है।
देखिए बिल्कुल फिट बैठती हुई नजर आती है, क्योंकि जो पुलिस के सूत्रों से हमारी बात हुई थी विवेक, शुरुआत में एक एक सीक्वेंस जब जोड़ा गया, जब cctv footage जोड़ी गई, असल में जो अंजलि की दोस्त है उसका नाम ही तब सामने आया जब पुलिस ने सबसे शुरुआत में जो जो प्रॉब्लम्स हुई, जहां जहां पर सीसीटीवी कैमरे थे या फिर जो चश्मदीद दीपक था जो कि जिसने गाड़ी को देखा था अपनी आंखों से, उसे फॉलो किया था कि नीचे बॉडी फंसी हुई है, पीसीआर कॉल की थी। उन टाइमिंग के हिसाब से पुलिस ने स्कूटी के नंबर से स्कूटी के ऑनर का पता किया, पता लगा स्कूटी सेकंड हैंड थी। फिर अंजलि के घर पर वो गए और फिर इस सीक्वेंस को जोड़ते हुए जब सीसीटीवी कैमरे की पूरी तरीके से मैपिंग की गई तो हर उन इलाकों में देखा गया कि ये स्कूटी इस रात को इतने बजे से लेकर इतने बजे तक कहां कहां पर गई थी। उससे पता लगा कि वो एक रोहिणी के पास एक जो होटल पड़ता है वहां पर ये गए थे, जहां पर इनका एक प्लान था, पार्टी था, नए साल की पार्टी करना चाहते थे। वहां पर रजिस्टर में एंट्री में पता लगा जब वहां की cctv footage खंगाली गई कि अंजलि के साथ उनकी एक दोस्त थी निधि, उससे संपर्क साधा गया। फिर उसने पूरा सीक्वेंस बताया कि लड़के गाड़ी ठीक तरीके से नहीं चला रहे थे, वो नशे में थे और उन्होंने गाड़ी को हिट किया।
जी
तो सेक्सुअल असॉल्ट या इस तरह की कोई बात आ, पुलिस की जांच में नहीं आई थी और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी यही बातें सामने आई हैं। हालांकि आरोपियों से अलग पूछताछ की जा रही है, वो पुलिस कस्टडी में है और जो दोस्त है अंजलि की उसका भी एक का बयान दर्ज करा लिया गया है।
ठीक है अभय, आपके पास वापस लौटेंगे, लेकिन दर्शकों को बताएं एक बार कि डिटेल से कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो आई है, अंजलि की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्या लिखा गया है, क्या बातें डॉक्टर्स ने कही हैं। डॉक्टर ने साफ तौर पर कहा है कि सेक्सुअल असॉल्ट नहीं हुआ है, प्राइवेट पार्ट पर किसी तरह के चोट के निशान नहीं पाए गए हैं। अंजलि का सिर बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया, रीढ़ और दोनों घुटने बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गए। लेकिन यह बात साफ साफ लिखी गई है पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कि अंजलि का सिर क्षतिग्रस्त हुआ है, रेप की जो आशंका जताई जा रही थी उससे डॉक्टरों ने इनकार किया है। प्राइवेट पार्ट पर कोई नुकसान नहीं है, कोई डैमेज नहीं है। हालाँकि रीढ़ की हड्डी बुरी तरीके से डैमेज हो गई, क्योंकि लंबी दूरी तक अंजलि का शरीर कार के नीचे घिसता रहा, सड़क से लगातार घिसता रहा और इसकी वजह से पूरी रीढ़ की हड्डी बुरी तरह से डैमेज हो गई। अंजलि के दोनों घुटने घिस गए सड़क पर घिसने घसीटने की वजह से, कार के नीचे फंसे होने की वजह से। लेकिन सबसे बड़ी बात की हैवानियत की हद देखिए कि कार सवार लोगों को इस बात का पता ही नहीं चला। सेक्सुअल असॉल्ट नहीं हुआ। अंजलि के पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह बात साफ हो गई है। अब पुलिस आगे क्या तैयारी कर रही है, अभय हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। अभय, पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ चुकी है, परिवार वालों की मांग है कि हत्या की धाराएँ जोड़ी जानी चाहिए। पुलिस क्या तैयारी कर रही है आगे?
देखिए बिल्कुल विवेक, पुलिस का साफ तौर पे यह कहना था कि आगे की जांच, क्या कोई सेक्शन ऐड करना है या नहीं करना है, क्या सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है या नहीं हुआ है, ये सारी चीजें जांच की जाएंगी। पीएम रिपोर्ट के इंतजार किया जा रहा था क्योंकि पीएम रिपोर्ट से पुलिस की जांच आगे कैसे करनी है, किस दिशा में करनी है, वो साफ होगा। अब पीएम रिपोर्ट आ गई है, आज दूसरा दिन है, जो पांचों आरोपी हैं वो पुलिस कस्टडी में है, एक दिन बाद उन्हें कोर्ट के अंदर पेश किया जाएगा। वो लोग जो हैं, जो पांचों आरोपी हैं, हालांकि उनकी टाइमलाइन INDIATV को पता लग गई है कि वो लोग कहां-कहां गए थे, उन्होंने शराब पी हुई थी। हालांकि वो इस बात को पुलिस के सामने कह रहे हैं कि जब accident हुआ तो कुछ लड़कों ने कहा कि गाड़ी किसी चीज में हिट करी है, बट वो नशे में थे, उन्हें पता ही नहीं लगा कि बॉडी जो है गाड़ी के फ्रंट हिस्से में फंसी हुई है। लेकिन ये उनकी थ्योरी है, पुलिस इस पर पूरी तरीके से अभी विश्वास इसलिए नहीं कर रही है क्योंकि अब तक कोई चश्मदीद सामने नहीं आया था। अब क्योंकि अंजलि की जो दोस्त है निधि, जो चश्मदीद है, वो सामने आ गई है, उन्होंने अपनी एक अलग बात बताई है। उन्होंने बताया कि किस तरीके से गाड़ी हिट हुई, लेकिन निधि क्यों फरार हो गई, निधि क्यों पुलिस के सामने नहीं आई, ऐसा किस बात का डर था कि उन्होंने उनकी दोस्त के साथ इतनी बड़ी घटना हो गई और उन्होंने पुलिस को नहीं बताई। क्योंकि जब ये लोग आ, पुलिस की टीम जब होटल गई थी, होटल के लोगों से आ, पुलिस ने जब बयान लिए तो उनका ये कहना था कि ये लोग पार्टी करने आए थे लेकिन आपस में झगड़ रहे थे, जिस वजह से होटल वालों ने इन्हें वहां से बाहर का रास्ता दिखा दिया था। स्कूटी चलाने पर भी इनका झगड़ा हुआ था। होटल के बाहर की सीसीटीवी कैमरे की फुटेज आई थी कि दोनों लड़कियां आपस में झगड़ भी रही थी स्कूटी चलाने को लेकर, या फिर क्या कुछ विवाद था। ये तमाम चीजें जो है इसको लेकर पुलिस
ये अपने घर में जो दो एक्स्ट्रा बेडरूम है उसमें होम स्टे बिजनेस करके महीने का साठ हजार कमा रहे हैं। आपको भी ये करना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
अंजलि से भी सिलसिलेवार तरीके से पूछताछ करेगी। उसका बयान जज के सामने करा दिया गया है, जिसमें उसने हालांकि सभी आरोप लड़कों पर लगाए हैं, अपने आ, अपनी बात उसने बहुत ज्यादा नहीं बताई है कि उसने पुलिस को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया। अब दो दिशा में जांच होनी है। ये तो साफ है कि सेक्सुअल असॉल्ट नहीं हुआ है, ये एक accident का मामला है जो कि पीएम रिपोर्ट से आता है।
जी।
लेकिन accident होने के बाद वो लोग क्या उसे जानबूझकर ड्रैग करते रहे बॉडी को या फिर उन्हें पता नहीं लगा, ये तमाम चीजें जो है पुलिस टेक्निकल तरीके से भी और इनसे पूछताछ, इनके बयान के जरिए भी पुलिस पता करने की फिलहाल कोशिश कर रही है।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि पुलिस को एक दिशा मिल गई है। पीएम रिपोर्ट सामने आने के बाद अब केस की जांच आगे बढ़ाई जाएगी।
इसके बाद।
इस केस की चश्मदीद गवाह और हादसे के वक्त अंजलि के साथ स्कूटी पर निधि भी मौजूद थी। निधि का बयान पुलिस ने दर्ज कर लिया है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक टक्कर के वक्त अंजलि और निधि स्कूटर पर थे। accident के बाद अंजलि कार वाली साइड में गिरी, जबकि निधि दूसरी तरफ गिरी। अंजलि की किस्मत खराब थी, वो गिरी तो कार के नीचे फंस गई, जबकि इस हादसे के बाद निधि बेहद डर गई और वो मौके से भाग गई। वो इतना डर गई कि उसने इस बारे में किसी से कुछ जिक्र तक नहीं किया, किसी को कुछ बताया तक नहीं।
INDIATV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।